Hello students, welcome to my nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो थोड़ी सी बातें ऐप को लेके कर लेते हैं लेक्चर स्टार्ट करने से पहले। कुछ कंफ्यूजन है बच्चों को जो मैं दूर कर दूं। पहला है कि सर ऐप में हमको एक्स्ट्रा क्या मिलने वाला है। तो देखो मैं बता दूं आपको, लेक्चर और नोट्स ये तो आपको यूट्यूब पे भी मिल रहे हैं, ऐप पे भी मिलेंगे। उसके अलावा जो आपके मेन एग्जाम की प्रिपरेशन है, वन मार्क्स क्वेश्चन कैसे होंगे, टू मार्क्स क्वेश्चन कैसे आएंगे, थ्री मार्क्स कैसे आएंगे, फाइव मार्क्स कैसे आएंगे, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है, क्वेश्चंस होंगे और उनके आंसर्स भी आपको मिलेंगे, ठीक है, जल्दी मिलेंगे सारी चीजें। Then MCQ practice की जो एग्जाम में प्रैक्टिस है, एक होता है कि आप यूट्यूब पे ऐसे मान लो कर दिया सामने कि हाँ ये क्वेश्चन ये आंसर है, उसमें मजा नहीं है बेटा। ऐप में जब क्वेश्चन आपके सामने रहेगा, आप खुद सोच करके उसका आंसर क्लिक करेंगे, वो आपके दिमाग में रह जाएगा। ये जो है तीन पार्ट एमसीक्यू वाला खास करके, ये जो पार्ट है इसमें आपकी एग्जिट एग्जाम की प्रिपरेशन के हिसाब से भी रहेगा सब कुछ, यानी कि समझ रहे हैं आप, दोनों चीजें कंबाइंड रहेंगी इसके अंदर। आपके फिल इन the blanks भी आए थे, ठीक है, वन मार्क्स क्वेश्चन भी आए थे, जो कि ट्वेंटी नंबर का पार्ट है अब तुम्हारे डी फार्म फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के फाइनल एग्जाम का। तो ये दोनों चीजें रहेंगी। जल्द ही लाइव क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। मैंने पहले कहा था अगस्त में अभी थोड़ा सा काम है, ठीक है ना, तो जल्द ही क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी और रूटीन टेस्ट स्टार्ट हो जाएंगे। जिन बच्चों ने कोर्स सब्सक्राइब कर लिया है, ठीक है, बिल्कुल भी घबराए नहीं और बिल्कुल भी ये ना सोचे कि अभी क्या हो रहा है, ये जल्दी आप लोगों के बैच बना दिए जाएंगे और आपके लिए लाइव डाउट क्लासेस और रूटीन टेस्ट वगैरह जो सारी चीजें हैं ये आपको अवेलेबल स्टार्ट हो जाएंगी। ये सब चीजें जो हैं ये तो ऑलरेडी पड़ी हुई हैं कुछ, और कुछ जल्दी उसमें ऐड हो जाएंगी आपके ऐप में। अब दूसरा कंफ्यूजन है, सर ये ग्यारह सौ रुपए बहुत ज्यादा है। तो मैं बच्चों से कह रहा हूं, बच्चों ये पूरे साल के लिए है। किसके लिए है? पूरे साल के लिए, या फिर यूं कह लें हर एक बच्चा अलग अलग स्टेट में है, कुछ बच्चों के पेपर आगे पीछे हो रहे हैं, तो उसमें अभी आपको एक डेट लिख के आ रही होगी ये कोर्स इस डेट को एक्सपायर हो जाएगा। उसके लिए बिल्कुल चिंता ना करें, जो जिस स्टेट के हैं उसके हिसाब से उनको कैटेगराइज कर लिया जाएगा। जिनके पेपर लेट होंगे उनके लिए वो एक्सपायरी डेट बढ़ा दी जाएगी, यानी कि कोर्स उस डेट पे एंड ना होकर के उनका जब फाइनल पेपर होगा उसके बाद ही हुआ उस महीने के एंड में जाकर के ये जो ऐप का जो कोर्स आप परचेस करेंगे वो एंड होगा। बात समझ में आ गई? कोर्स जिन लोगों को लगता है कि सर ग्यारह सौ अमाउंट बड़ा है तो उनको दो इंस्टॉलमेंट में कोर्स अवेलेबल है, ठीक है, ये बात बताना भूल गया था मैं, ठीक है। साढ़े पांच सौ रुपए दो इंस्टॉलमेंट में तीन तीन महीने में आपको करने हैं। एक इंस्टॉलमेंट आप आज करते हैं तो आज से तीन महीने बाद आपको दूसरी इंस्टॉलमेंट करनी पड़ेगी, ठीक है ना। दूसरा, ऐप का डाउनलोड लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और डिस्क्रिप्शन में ही आपको इस लेक्चर के नोट्स भी मिलने वाले हैं। क्लियर है? उसके बाद भी अगर कोई दिक्कत है तो आप इस नंबर पे मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपकी क्वेरीज को दूर करूंगा, ठीक है, क्लियर है। इसके अलावा कोई डाउट है मेरे ख्याल से अगर, तो डायरेक्ट कॉल करें मेरे को, बिल्कुल भी हिचकिचाए ना, मैं जो भी क्वेरी होगी आपकी दूर कर दूंगा। फिलहाल ये सारी क्वेरीज जो मैं अभी तक देख रहा था आ रही थी, तो उनको लेकर के मेरे को यहाँ पर ये लेक्चर में ऐड करना पड़ा, ठीक है। तो स्टार्ट करें फिर आज का लेक्चर। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना आज का लेक्चर।
तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में एंजाइना और Myacardial infarction के बारे में, ठीक है ना। तो बहुत ध्यान से, हाइपरटेंशन तो ओके ओके था, यहां थोड़ा चीजें ध्यान से समझनी है ना। क्यों ध्यान से समझनी है? दिल का मामला है, ठीक है, दिल का मामला है, है ना, हार्ट के बारे में सारी बातें हैं, कार्डियोवास्कुलर डिजीज वगैरह पढ़ रहे हैं हम लोग। तो चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग। शुरुआत होगी हमारी एंजाइना से। एंजाइना क्या चीज है, ठीक है। तो अगर इंट्रोडक्शन करें हम, हम लोग इसका, तो पहले बेसिक एक दिमाग सेट कर ले दिमाग में। एंजाइना मतलब एक तरह का पेन। जब हमारे चेस्ट में क्या होता है, पेन होता है। जब क्या होता है हमारे चेस्ट में पेन होगा तो हम लोग कहेंगे क्या है, एंजाइना है, ठीक है। अब उससे पहले हमें कुछ बातों को और कुछ टर्म्स को बहुत क्लियरली समझना होगा। क्या बातें हैं, क्या टर्म है। इस्केमिया एक वर्ड आ गया, इस्केमिया, ठीक है ना, is a condition in which blood flow and thus oxygen, blood flow कम हो जाता है, ठीक है, और जिसकी वजह से ऑक्सीजन की सप्लाई कम हो जाएगी। कहां पर? सेल्स के पास। कहां के सेल्स? मसल्स। कहां के सेल्स होंगे वो? हार्ट, जो हमारा हार्ट है उसकी जो मसल्स हैं, उसकी जो सेल्स हैं, ठीक है ना, तो उनके पास क्या कमी आएगी? ऑक्सीजन की कमी आएगी, ठीक है। अब ऑक्सीजन की कमी होने की वजह से वो प्रॉपर काम नहीं कर पाएंगी, ठीक है। तो सीधा फंडा क्या हो गया, हमारे पास सेल, सेल कहां का है? आ, मसल्स ऑफ, मसल्स ऑफ हार्ट, ठीक है, जिसको कि हम लोग मायोकार्डियम भी कहते हैं, मायोकार्डियम भी बोल देते हैं। किसको? हार्ट की जो दीवारें हैं या हार्ट की जो मसल्स हैं, वहां पे जब ऑक्सीजन यानी कि ब्लड की सप्लाई कम होगी किसी वजह से, ब्लड की सप्लाई क्यों कम हो जाएगी वो भी समझेंगे, तो ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी, ठीक है। ब्लड फ्लो इज रेस्ट्रिक्टेड, रुक गया है और रिड्यूस या कम हो गया है। Is a part of the body, in a part of body, है ना। तो किसी और किसी भी बॉडी पार्ट में कहीं पर अगर ब्लड फ्लो कम हो जाता है या रुक जाता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? इस्केमिया बोलते हैं। बात समझ में आई? और यही चीज जब हार्ट पे होती है तो कुछ कंडीशन जनरेट होंगी जिसमें एंजाइना, Myacardial infarction वगैरह तमाम चीजें आना स्टार्ट हो जाएंगी। आगे कार्डियक इस्केमिया मतलब आ, ऑक्सीजन की कमी यानी कि ब्लड फ्लो की कमी कहां पर? हार्ट में, हार्ट की मसल में। Is the name for decreased blood flow and oxygen to the heart muscles. Heart की जो मसल्स है जब वहां पर और ब्लड फ्लो कम हो जाएगा, ऑक्सीजन की सप्लाई कम हो जाएगी, तो उसको हम लोग क्या बोल देते हैं? कार्डियक इस्केमिया। तो एक्चुअली क्या है, जो इस्केमिया एक बड़ा वर्ड है, इसके अंदर दो तीन चीजें आ जाती हैं, ठीक है। क्या क्या चीजें आएंगी देखते हैं अभी। इस्केमिया हार्ट डिजीज, एक्चुअली जो मेन जो टर्म है वो ये है, इस्केमिया हार्ट डिजीज। इस्केमिया की वजह से होने वाली दिल की बीमारियां is defined as lack of oxygen, oxygen की कमी ड्यू टू क्यों हो गई है, डिक्रीज्ड और no blood flow to the myocardium. Myocardium क्या होता है? Muscles of heart. तो इस्केमिया हार्ट डिजीज क्या होती है? ऑक्सीजन की कमी हो जाना ब्लड के कम फ्लो होने की वजह से। कहां पर? हार्ट के मसल्स के पास। ड्यू टू, क्यों हो गया है ये कम फ्लो? नैरोइंग और ऑब्स्ट्रक्शन। नैरो मतलब पतला हो जाना, ऑब्स्ट्रक्ट मतलब रुक जाना, ऑफ कोरोनरी आर्टरी। अब ये कोरोनरी आर्टरी क्या होती है? आर्टरी, आर्टरी का मतलब सिंपली क्या होता है? आर्टरी क्या होती है? आर्टरी क्या होती है? जो supply blood, supply blood to body, ठीक है ना, बॉडी, बॉडी यानी कि जो हार्ट से निकल करके वेसल्स, ब्लड वेसल्स निकल के हमारी पूरी बॉडी को ब्लड सप्लाई करती है, उनको आर्टरी कहते हैं। और वहीं पर जो आर्टरी हार्ट मसल्स को सप्लाई करेंगी या हार्ट को सप्लाई करती है ब्लड, ठीक है, जो आर्टरी हार्ट को सप्लाई करेगी उनको हम लोग क्या बोल देते हैं? कोरोनरी आर्टरी। क्या बोल देते हैं उनको हम लोग? कोरोनरी आर्टरी। तो नाम है, बिल्कुल ध्यान रखेंगे, कोरोनरी आर्टरी मतलब ऐसी आर्टरी हार्ट से निकल के हार्ट की मसल्स को ब्लड की सप्लाई शुरू हो जाती है। आगे आते हैं, it is also called coronary artery disease, इसीलिए इसको हम लोग एक और नाम से जानते हैं, क्या नाम है उसका? कोरोनरी आर्टरी डिजीज। आगे आते हैं, वी कैन से आईएचडी यानी कि ischaemic heart disease is the imbalance between myocardial oxygen supply and demand. मतलब हम कह सकते हैं कि ये बैलेंस जो डिस्टर्ब हो गया है, जो हार्ट को सप्लाई चाहिए ऑक्सीजन की और जो मिल रही है, इनमें जब बैलेंस खत्म हो गया है ना, अगर इतनी सप्लाई चाहिए उतनी सप्लाई मिल रही तो, तो ओके है, सप्लाई कम हो गई है डिमांड ज्यादा है, तो हम कह सकते हैं आईएचडी क्रिएट हो जाता है। अब इसके अंदर क्या क्या आता है? इसके अंदर आएगा एंजाइना, जो कि मोटे मोटे दो तौर पे पढ़े जाते हैं, स्टेबल और अनस्टेबल, ठीक है, Myacardial infarction, ठीक है ना, ये दोनों अपने कोर्स में है। देन हार्ट फेलियर और एरिथमिया, ये भी इसकी ही वजह से होता है, ठीक है। तो आओ आगे आते हैं हम लोग, अब अब आते हैं अपने प्रॉपर एंजाइना पे। तो बात समझ में आई, ये स्टार्टिंग का पॉइंट क्या है, इससे बात समझ में आएगी कि ये, ये दोनों चीजें एक ही चीज के अंदर है, दो टर्म है, और लेकिन दोनों में मेन डिफरेंस क्या है उसको समझेंगे हम लोग, बहुत बारीक सा है मेन डिफरेंस, ठीक है। तो definition of angina, angina is a type of chest pain, एक खास तरह का चेस्ट पेन, चेस्ट में दर्द होगा, कॉज्ड बाय, कारण कौन होता है? Reduced blood flow to the heart. Heart के पास जब हार्ट मसल्स के पास ब्लड का फ्लो रुक जाता है, कम हो जाता है, तो चेस्ट में पेन होने लगता है। Angina is a symptom of coronary artery disease. Angina is a symptom of coronary artery disease, मतलब आपकी कोरोनरी आर्टरी में कोई प्रॉब्लम होना स्टार्ट हो गई है, ये उसका एक एंजाइना क्या है, सिम्टम है, ठीक है। Angina is also called angina pectoris, इसको हम एंजाइना पेक्टोरिस ही बोल देते हैं। Angina is the result of myocardial ischaemia. अब वही चीज आ गई, चाहे इसे कोरोनरी आर्टरी डिजीज बोल लो चाहे इस्केमिया बोल लो, तो रिजल्ट ऑफ Myacardial इस्केमिया मतलब मसल्स को इस्केमिया मतलब ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही है, caused by an imbalance between myocardial blood supply and oxygen demand, जो इंबैलेंस हो गया। तो घूम फिर के ये वाली बातें ये वाली बात और ये वाली बात देख रहे हो, ये वाली बात और ये वाली बात कहीं ना कहीं एक ही है, बस बोलने के तरीके में अंतर है। तो डेफिनेशन में इसका ये बोलोगे तुम लोग। टाइप्स की बात करें अगर हम लोग, there are different types of angina, the types depend on the cause. अलग अलग टाइप की एंजाइना होती है, मतलब दर्द होने की वजह क्या है, तो किस कारण से दर्द हो रहा है उसके हिसाब से हमने इसको चार पार्ट में तोड़ा हुआ है। सबसे पहले स्टेबल एंजाइना। स्टेबल मतलब ठीक है, दर्द होगा लेकिन ज्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। देखो क्या होता है, stable angina is the most common form of angina, सबसे ज्यादा कॉमन फॉर्म है। आप अचानक से दौड़ने लग जाओ, हार्ट में थोड़ा दर्द कर सकता है। क्यों? अभी तक आपका हार्ट नॉर्मल काम कर रहा था, एकदम से दौड़े, ऑक्सीजन की सप्लाई बढ़ गई जो एकदम से नहीं मिल पाई, तो थोड़ी देर दर्द होगा फिर वो चला जाएगा, ऐसा हो सकता है। It is usually happen during activity. ये जनरली कब होगा? एक्टिविटी या एक्सर्शन। एक्सर्शन मतलब हो गया जब आप तनाव में हैं, तनाव इन द सेंस बहुत ज्यादा फिजिकल एक्टिविटी कर रहे हैं, ठीक है। And goes away with rest, और जैसे आप शांत हो जाएंगे, रेस्ट पे आ जाएंगे, गोज अवे चला जाता है, ठीक है। और एंजाइना मेडिकेशन, या अगर आप तुरंत दवाई ले लें उसकी तो ये चला जाएगा, दर्द खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो उसको कहा स्टेबल, मतलब ठीक है, एक्टिविटी करोगे तो होगा, अदरवाइज नहीं होगा, और दवाई खाओगे तो ठीक हो जाएगा। For example pain that comes on when you are walking uphill. मान लो तुम एक पहाड़ या चढ़ाई चढ़ रहे हो, जीना चढ़ रहे हो, ठीक है, अपहिल ऊपर जा रहे हो और दर्द उठा, ठीक है, और in the cold weather may be angina. इसी, अ, ठंडे मौसम में नॉर्मली क्या होता है, चेस्ट में पेन होता है, सुना होगा जो बूढ़े बड़े लोग होते हैं, ठीक है, वहां पे पेन होने की संभावना रहती है। ठंडे मौसम में जो बूढ़े लोग होते हैं उनको रनिंग वगैरह या वॉकिंग करने के लिए मना किया जाता है, नॉर्मल टहलो बस, लेकिन ठंड में बाहर मत जाइए, ठीक है। ये एग्जाम्पल है एंजाइना के। Stable angina pain is predictable, ये प्रेडिक्टेबल है, हम इसको समझ सकते हैं। Usually similar to previous episode, बिल्कुल पहले जैसा होता है, हम समझ जाते हैं अच्छा ये दर्द हो रहा है, ये तो एंजाइना ही है, पहले भी ऐसा हुआ था, तो प्रेडिक्टेबल है, हम इसे समझ सकते हैं कि अच्छा यही दर्द हो रहा है, सेम वही हो रहा है, वैसा ही हो रहा है, ठीक है। टू प्रीवियस एपिसोड, जैसे पहले हुआ था ठीक वैसा ही है। Of chest pain, the chest pain typically last a short time, थोड़े टाइम के लिए रहेगा, एक मिनट दो मिनट, परहैप्स फाइव मिनट्स और लेस, पांच मिनट या उससे कम टाइम के लिए रहता है और फिर वो खत्म हो जाता है स्टेबल एंजाइना में, ठीक है। Now the unstable angina need a medical emergency, यहां मेडिकल इमरजेंसी है, आपको डॉक्टर को कंसल्ट करना पड़ेगा। Unstable angina is unpredictable and occur at rest. आप नॉर्मली बैठे हुए हैं, लेटे हुए हैं, तब भी दर्द हो जाएगा, और अनप्रेडिक्टेबल है, कभी इधर होगा कभी उधर होगा या कुछ और तरीके से हो जाएगा, दर्द आपको समझ में नहीं आएगा कि ये उसी का ही दर्द है। और the angina pain is worsening and occur with less physical effort, ठीक है ना, ये और बद से बदतर हो जाता है दर्द, ऑकर विद लेस, थोड़ा बहुत भी फिजिकल काम करोगे तो उसमें आपको क्या है, दर्द हो जाएगा।
It is typically severe, ये काफी सीवियर होता है, खतरनाक होता है, last longer than stable angina. Stable angina के कंपैरिजन में लास्ट लॉन्गर लंबा होता है, मे बी ट्वेंटी मिनट, बीस मिनट तक का दर्द रह सकता है और लॉन्गर या उससे देर तक भी दर्द ये रह सकता है। The pain does not go away with rest. अगर आप रुक भी जाओगे, मान लो अचानक से दर्द स्टार्ट हुआ कोई काम करते करते और आप आराम खड़े हो गए हो, लेट गए हो, तब भी दर्द नहीं जाएगा ये। और द यूजुअल एंजाइना मेडिकेशन, या आपने एक नॉर्मल जो एंजाइना ऊपर वाला था स्टेबल वाला, उसकी वजह से आपने जो मेडिकेशन लेते थे वो दवाई ले ली है, तब भी आपका दर्द नहीं जा रहा है। If the blood flow does not improve, अगर ब्लड फ्लो इंप्रूव नहीं हुआ, यानी कि भाई जाहिर सी बात है ब्लड की कमी हो गई थी ना, उस हिस्से में जा नहीं पा रहा था, ठीक है, अभी समझेंगे डायग्राम से भी। The heart is starved, starve मतलब भूखा, हार्ट भूखा रह गया किसके लिए, ऑक्सीजन के लिए। हार्ट की मसल्स को ऑक्सीजन मिल ही नहीं रही, बेचारा भूखा है, क्या होगा, एंड हार्ट अटैक ऑकर। जैसी हार्ट की मसल्स को ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो वो मसल्स काम करना बंद कर देंगी, धड़कता है दिल, धड़कना धीरे धीरे कम करेगा और फिर डेथ होने की कंडीशन आ जाएगी। Unstable angina is dangerous and require emergency treatment. ये डेंजरस होता है, ठीक है, और इसको मेडिकल इमरजेंसी की जरूरत होती है। आगे आते हैं, third one is variant angina, जिसको हम प्रिंजमेटल एंजाइना भी कहते हैं। Variant angina also called Prinzmetal angina is not due to coronary artery disease. ये कोरोनरी आर्टरी डिजीज की वजह से होता ही नहीं है, समझ रहे हो, ये मतलब डिजीज की वजह से नहीं होगा। इट कॉज्ड बाय स्पैस्म, जो ऐठन एक तरह से मरोड़ उठेगी, या ऐसे समझेंगे अभी हम इसको, मान लो एक नॉर्मल ब्लड वेसल ऐसी है तो किसी वजह से ये क्या कर जाएगी, सिकुड़ जाती है, स्पैस्म, इसमें एक ऐठन से क्रिएट हो जाती है। क्यों होती है, किस लिए होती है, समझेंगे उसे। तो स्पैस्म आ जाता है in the heart's artery that temporarily reduce the blood flow. ये कुछ समय के लिए ब्लड फ्लो को रोकेगा, फिर वो नॉर्मल हो जाएगा तो ठीक हो जाता है। Severe chest pain is the main symptom of variant angina. हो सकता है काफी हद तक सिकुड़ जाए तो एकदम तेज दर्द उठ सकता है। It most often occur in cycles, typically at rest and overnight. इस साइकिल्स में होगा, होगा जाएगा, होगा जाएगा। स्पैस्म है ना, जैसे पेट में मरोड़ देके दर्द उठता है ना, दर्द होता है जाता है, होता है जाता है, पेट में जब कई बार होता है, ठीक वैसे ये भी होगा, रेस्ट पे हो जाएगा या ज्यादातर रा, रात में होगा ये। The pain may be relieved by angina medication. यहां पर जो दर्द है एंजाइना मेडिकेशन खा के आराम मिल सकता है। More common to women and smokers, women and smokers में जनरली पाया जाता है। Refractory angina, angina episodes are frequent. Angina के एपिसोड्स क्या होंगे, फ्रीक्वेंट होंगे, जल्दी जल्दी आएंगे। Despite a combination of medications and lifestyle changes. हमने दवाइयां भी कर ली, अपनी लाइफस्टाइल भी चेंज कर ली, स्मोकिंग छोड़ दी, अल्कोहल छोड़ दिया, जो कुछ खाते पीते थे वो सब छोड़ दिया जो डॉक्टर ने कहा, लेकिन उसके बाद भी दर्द हो रहा है। क्यों, इसकी वजह क्या है? माइक्रोवास्कुलर डिसफंक्शन, जो बहुत ही माइक्रोवास्कुलर यानी कैपिलरीज होती हैं, ब्लड कैपिलरीज, वो क्या प्रॉपर काम नहीं कर रही है यहां पर, ना उन्हें ब्लॉकेज है ना कुछ और है, प्रॉपर काम नहीं कर रही है, या तो वो काम नहीं कर रही और in combination with epicardial coronary disease, या साथ साथ में ये भी हो सकता है और साथ साथ में एपिकार्डियल कोरोनरी डिजीज भी हो सकती है। इसका reason is thought to contribute significantly to refractory angina. ये माना जाता है कि ये दोनों मिलकर के रेफ्रैक्टरी एंजाइना कॉज करते हैं। अब देखो एटियोपैथोजेनेसिस, एटियोपैथोजेनेसिस में एथेरोस्क्लेरोसिस, ठीक है ना, यानी कि देख रहे हो ये एथेरोस्क्लेरोसिस, ये सेम डायग्राम मैंने वहां पे भी इस्तेमाल किया था जब फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में पढ़ाया था। तो देखो जरा गौर से समझते हैं इसको, अच्छे से समझ लें, डायग्राम को दिमाग में एकदम सेट कर लेना ताकि इसका पिक्चराइजेशन जितना अच्छा दिमाग में सेट रहेगा उतना अच्छा समझ में आएगा। ब्लड वेसल में क्या होता है, ठीक है, सबसे अंदर का ये जो सबसे अंदर की लेयर है, ठीक है, इसे इंटीमा कहते हैं, ठीक है, ये बीच की लेयर होती है और ये सबसे आउटर लेयर होती है। तीन परतें पाई जाती हैं इसके अंदर, ठीक है। तो सबसे अंदर वाले को क्या कहते हैं, इंटीमा कहते हैं। इंटीमा के नीचे ये जो लेयर है ये इंटीमा, अब इंटीमा कुछ ऐसी रह गई, उसके नीचे प्लेक यानी कि जो हमारा फैट जाकर के स्टोर होने लगा, ये ब्लड वेसल क्या हो गया, पतला होने लगा। समय के साथ प्रोग्रेस होता है, ये अगर हम नहीं सुधरे, डॉक्टर की बात नहीं मानी, तो ये धीरे धीरे क्या है, बढ़ रहा है, फिर और बढ़ रहा है। कई बार ऐसा होता है कि यहां से ओके, तो कई बार क्या होता है, ये धीरे धीरे क्या है, धीरे धीरे मोटा होता जा रहा है नीचे से, और कई बार क्या होता है, ये जो एंडोथेलियम लेयर जो सबसे ऊपर की लेयर थी, ये क्या होगी, टूट जाएगी। टूटने की वजह से क्या होगा, जो इसके अंदर का फैट जो भरा हुआ है ये निकल करके बाहर आ जाएगा, तब दिक्कत और ज्यादा बढ़ जाती है। जब ये फैट आके बाहर आने लगता है, यहाँ पे जो लेयर ये रप्चर हुई है, और फाइनली जब लेयर रप्चर हो जाती है तो यहाँ पर आके जो प्लेटलेट्स होती हैं वो आकर के चिपकना शुरू हो जाती हैं। जब ये प्लेटलेट्स आके चिपकना शुरू होंगी तो धीरे धीरे ये इस तरह से जो ब्लड, जो रेड ब्लड सेल्स होते हैं, कौन से रेड ब्लड सेल्स, उनको पकड़ना स्टार्ट कर लेगा, तो ये क्लॉट और बड़ा हो जाएगा, ठीक है। आप देख रहे हो मात्र केवल इतनी जगह रह गई है। तो इस तरीके से धीरे धीरे ये क्या बना, यहां पर ये बन गया मेरे पास ब्लड क्लॉट। इस तरीके से रास्ता क्या होता जा रहा है, पतला होता जा रहा है, और आगे जितनी सप्लाई पहुंचनी चाहिए थी ब्लड की और ऑक्सीजन की, वो नहीं पहुंच पा रही है। यही है, रास्ता पतला हो गया, उसकी वजह से आगे ब्लड की सप्लाई कम हो रही है। इसीलिए कहा जाता है कि अपना खान पान अच्छा रखें, और नहीं रख सकते तो एटलीस्ट अपने लाइफ में, रूटीन में एक्सरसाइज जरूर रखें। थोड़ा सा यहां देख लेते हैं, ठीक है, और थोड़ा सा डायग्राम दिए कई सारे मैंने, ठीक है, ये डायग्राम यहां पर है, कुछ डायग्राम्स जो यहां पर है मैं हो सकता है नोट्स में हटा दूं, क्योंकि यहां समझाने के पर्पज में मैंने डायग्राम थोड़े ज्यादा डाले हुए हैं, ठीक है। नोट्स के साथ डाल दूंगा तो नोट्स बहुत लेंथी टाइप का हो जाएगा, मतलब बड़े से हो जाएंगे। आगे आते हैं, देखो नॉर्मल ह्यूमन आर्टरी ये रही सबसे अंदर, ये स्मूथ मसल्स है सबसे अंदर की लेयर, ये एंडोथेलियम भी बोलते हैं, जो सबसे अंदर की लेयर होती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, एंडोथेलियम भी बोल देते हैं। फिर इसके नीचे इस एंडोथेलियम ये रही ऊपर, इसके नीचे क्या स्टार्ट हो गया, ये मैक्रोफेजेस ट्रांसफॉर्म्ड, ठीक है, into loam, loam cells, smooth muscle cells, इसके अंदर क्या है, लिपिड्स, यहाँ पे क्या जमा हो गया, ये लिपिड्स, कैल्शियम, तो इस तरीके से ये थिकनेस बढ़ रही है। तो ये सिर्फ क्या है, विजुअलाइजेशन के लिए, ताकि दिमाग में अच्छे से चीजें सेट हो जाएं।
अब देखो ये प्रोग्रेस कैसे कर रहा है, ठीक है। शुरुआत में ये हमारी अच्छी आर्टरी, गुड। अब हुआ क्या, धीरे धीरे इन्फ्लेमेशन यहाँ पे हो रहा है, ठीक है, ये एंजाइम्स वगैरह पाए गए यहाँ पर। फिर क्या हुआ, ये थोड़ी थिकनिंग और ये प्लेग स्टार्ट हो गया यहाँ पर। क्या स्टार्ट हो गया, मतलब प्लेग, प्लेग यानी कि फैट जमना स्टार्ट हो गया। उसके साथ साथ आगे कैल्शियम बिल्डअप भी होने लगा, ठीक है, वुलनरेबल प्लेग। अब ये खतरनाक स्थिति में प्लेग पहुंचा हमारा, ठीक है ना। बस यहां तक जब ये रहता है स्थिति तो क्या रहता है, हमारी इस्केमिया वाली कंडीशन चलती रहती है जो एंजाइना वाली रहती है, क्योंकि ये काफी नैरो हो चुका है। अब जब ये आगे जाके रप्चर करेगा ना बेटा, यहां तक एक अलग कहानी हो गई। जब ये रप्चर करेगा तो आगे क्या बनता है, हमने बताया था मैंने अभी, इसके रप्चर होने की वजह से क्लॉट बनने की संभावनाएं बहुत ज्यादा बढ़ जाती हैं। जब ये क्लॉट बनेगा यहां पर तो क्लॉट पूरा पूरा क्या कर देगा, ब्लड वेसल भी पतला हो चुका है, मोटा होता तो सारे ब्लड वेसल ये आरबीसी निकल जाते, तो ये सारे यहां फंस गए हैं। अब जब क्लॉट बनेगा तो क्लॉट बनने की वजह से बिल्कुल ब्लॉक हो जाता है रास्ता, और जब बिल्कुल ब्लॉक हो जाएगा तो हमारे पास क्या आएगा, Myacardial infarction, जिसे हम कहते हैं हार्ट अटैक, ठीक है ना। तो आधी सिचुएशन ये, इसके आगे बढ़ेगी तो Myacardial infarction, इसीलिए एंजाइना हम समझ सकते हैं यहां तक क्या है, एंजाइना है, इसके आगे क्या रहेगा, ये Myacardial infarction हो जाएगा। तो दोनों को इसीलिए साथ में डाला गया है। बात समझ में आ रही है, ये डायग्राम अच्छे से क्लियर हो रहा होगा। और देखते हैं कुछ और डायग्राम भी लिए मैंने इसके, आओ देखते हैं। अब थोड़ा सा इसमें एक आने वाला है, एक तो क्या हो गया एथेरोस्क्लेरोसिस हो गया जो हमने पढ़ा पीछे। अब दूसरा आता है हमारे पास, वो क्या है, स्पैस्म, आर्टरी स्पैस्म। देखो स्पैस्म में क्या होगा, ये अरोटा है, इसके अंदर से ब्लड वेसल निकली और ये ब्लड वेसल किसको सप्लाई दे रही है, हार्ट को सप्लाई दे रही है। यहां से ब्लड वेसल निकली, किसको सप्लाई दे रही है, हार्ट को सप्लाई दे रही है। ये हार्ट मसल्स हैं और ये जो आर्टरीज हैं जो हार्ट की मसल्स को सप्लाई दे रही है, क्या बोला गया है, कोरोनरी आर्टरीज। अब ये कोरोनरी आर्टरीज नॉर्मल तो ऐसे रहती हैं, लेकिन कई बार इसमें स्पैस्म, स्पैस्म होगा तो ये सुकड़ जाएगा, स्पैस्म होगा तो ये सुकड़ जाते हैं, सुकड़ने की वजह से ब्लड की सप्लाई रुक जाती है, ब्लड की सप्लाई रुक जाएगी तो ऑक्सीजन की कमी आ जाएगी, कमी आने की वजह से एंजाइना पेन स्टार्ट हो जाएगा। तो ओवरऑल सिचुएशन में समझने की कोशिश करते हैं, वर्स्ट कंडीशन, नॉर्मल कंडीशन से सबसे बुरी कंडीशन पे चलते हैं, ठीक है। ये नॉर्मल कंडीशन, धीरे धीरे ये येलो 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 दिख रहा होगा, यहाँ पे फैटी स्ट्रीक्स आने स्टार्ट हो गए हैं, ठीक है। Then कई बार क्या होता है, नेक्रोसिस, फैटी जो आ जाता है वहां पर, फैट जमने की वजह से नीचे के सेल्स होते हैं वहां पे प्रॉपर ऑक्सीजन वगैरह की सप्लाई नहीं पहुंच पाती है, तो नेक्रोसिस सेल की डेथ होना भी स्टार्ट हो जाती है। ये कैल्सिफिकेशन, कैल्शियम जमना स्टार्ट हो गया है, ठीक है। अब क्या हुआ, प्लेक रप्चर होना स्टार्ट हुआ। जब ये प्लेक रप्चर होता है तो कई बार क्या होगा, रप्चर होने के बाद ये पूरा भर जाएगा, बाहर निकल आएगा और ऑक्लूजन पूरा ब्लॉक कर देगा, ऑक्लूड हो गया पूरा ये। जब ये कई बार प्लेक पूरा ऑक्लूड कर लेगा तो भी ब्लड की सप्लाई क्या हो जाएगी, ब्लॉक हो जाएगी। ये कंडीशन बच्चों आ जाती है किसमें, मायोकार्डियल, यानी ये दोनों कंडीशन कह सकते हैं। ये कंडीशन रप्चर हो रहा है, रप्चर होकर फिर ये वाली कंडीशन, ये Myacardial infarction की कंडीशन रहती है, ठीक है ना। तो डायग्राम से मैंने कोशिश की है अच्छे दिमाग में सेट हो जाए कि हमारे ब्लड वेसल में हो क्या रहा है।
ठीक है, यूज ऑफ कोकेन। कोकेन जो होता है कई बार क्या करता है, जिन लोगों को दिक्कत है, समस्याएं होती हैं, कोकेन भी क्या करता है, हार्ट बीट को बढ़ा देगा, हार्ट मसल्स में ब्लड की सप्लाई की डिमांड बढ़ा देगा, ऑक्सीजन की सप्लाई की डिमांड बढ़ा देता है कई बार, और पूरा वहां पर हमको क्या यानी दिक्कत हो रखी है, और कोकेन ने क्या कर दिया, सप्लाई डिमांड को बढ़ा दिया, सप्लाई पीछे से कम हो रही है तो दिक्कत आ जाएगी, दर्द होना स्टार्ट हो जाएगा। Blockage of coronary artery by blood clot, कई बार क्या होता है ब्लड क्लॉट, ठीक है ना, ब्लड क्लॉट को हम समझेंगे। ब्लड क्लॉट जो कई बार क्या रहता है कि खून का जो थक्का होता है, ठीक है, उससे कई बार क्या होता है, कोरोनरी आर्टरी क्या कर जाती है, ब्लॉक कर जाती है। इन्फ्लेमेशन और infection of coronary artery, coronary artery कई बार उसमें इन्फेक्शन हो जाता है जिसकी वजह से प्रॉपर है ना थोड़ी सी फूल जाएगी तो प्रॉपर सप्लाई नहीं होगी। इंजरी हो जाती है, कई बार चोट लग जाती है। Poor function of tiny blood vessels, कई बार जब बहुत ही पतले पतले ब्लड वेसल्स होते हैं जो फाइनली जाकर के मसल्स को ये आगे जाकर के सप्लाई कर रहे हैं, इनमें कुछ दिक्कतें आ जाती हैं, तो क्या होता है, आ, प्रॉपर ब्लड की सप्लाई नहीं पहुंच पा रही है तो ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं होगी, ब्लड की सप्लाई नहीं होगी तो ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं होगी, ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं होगी तो दर्द स्टार्ट हो जाएगा, दैट इज इस्केमिया और दर्द एंजाइना। क्लियर है? अब हम ओवरऑल अगर बात को समझने की कोशिश करें कि किन किन कारणों से हमको इस्केमिया स्टार्ट हुआ, तो आओ देखें। एथेरोस्क्लेरोसिस हमने समझा क्या होता है, ठीक है, ठीक है, ग्रेजुअल, ग्रेजुअल मतलब धीरे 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 ऑब्स्ट्रक्शन ब्लॉक करना स्टार्ट करेंगे। आर्टेरियल स्पैस्म हमने देखा ऊपर, जो ये आर्टेरियल स्पैस्म था, ठीक है, ये जो स्पास्म था इसने भी क्या किया, ब्लॉक कर दिया, ठीक है। सडन रिवर्सिबल होता है, ये कैसा है, रिवर्सिबल, वापस से खुल जाती है ये, ठीक है। या एथेरोस्क्लेरोसिस प्लेक स्प्लिट, जो प्लेक था उसके अंदर वो टूट करके बाहर आएगा, प्लस थ्रोम्बस, थ्रोम्बस मतलब जो क्लॉट, ब्लड के क्लॉट को हम लोग क्या कहते हैं, थ्रोम्बस कहते हैं। सडन होता है, नॉट यूजुअली रिवर्सिबल, ये रिवर्सिबल नहीं होगा, क्लॉट जाके फंस जाएगा, तुमको फिर से वापस आके जम जाएगा नहीं, या वापस वो क्लॉट खुल जाएगा नहीं, बहुत मुश्किल होता है, ठीक है। ये तीनों मिलकर के क्या करते हैं, ऑक्लूजन, ऑक्लूजन मतलब फाइनली जो ब्लड वेसल्स थी उसको ब्लॉक कर देंगे पूरा, ऑक्लूजन मतलब ये ब्लॉकिंग हो गया। ये तीनों मिलकर के क्या क्रिएट कर रहे हैं, इस्केमिया, चारों चीजें मिलकर के इस्केमिया। इस्केमिया से क्या होगा, हाइपोक्सिया, हाइपोक्सिया मतलब इस्केमिया होता है कि ऑक्सीजन की कमी हो गई, लेकिन इतनी कमी नहीं होगी कि बस मरने वाली कंडीशन आ गई। हाइपोक्सिया क्या होगा, धीरे धीरे परमानेंटली ऑक्सीजन की कमी बन के रह गई। रिड्यूस ऑक्सीजन डिमांड क्या हो गया, एंजाइना स्टार्ट हो जाएगा। देन हाइपोक्स, ये क्या हो जाएगा, थ्रोम्बोलाइसिस। थ्रोम्बोलाइसिस में क्या होगा, ब्लड क्लॉट अगर वहां से टुकड़ा निकल गया ब्लड का और वो कहीं फ्लो करके आगे जा रहा है तो अनस्टेबल एंजाइना, वो कहीं पे भी जाके फंस सकता है। तो हर बारी दर्द का क्या रहेगा, अलग अलग तरीका दर्द उठता है, तो समझ में नहीं आता दर्द पुराने वाले जैसा है कि कुछ नया हो रहा है। तो थ्रोम्बोलाइसिस जब हो जाएगी तो क्या हो जाएगी, अनस्टेबल एंजाइना। तो हम समझ सकते हैं यहां पर इसकी एटियोपैथोजेनेसिस में क्या क्या इसके कारण थे और किस तरीके से ये प्रोग्रेस कर रही है डिजीज। देख रहे हो, प्लेन था, फिर बड़ा, फिर बड़ा, फिर बड़ा, और फाइनली इस तरीके से दोनों सेम रहेंगे। अगर कभी भूल जाओ, एक किसी का एक का याद है, दोनों में लिख दो, काम चल जाएगा एग्जाम के लिए। बट कुछ बातें प्रॉपर याद रखनी होंगी एमसीक्यू क्वेश्चंस के लिए। क्लियर है?
क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन है ना, क्या चेंजेस हमें दिख जाते हैं, तो सबसे बड़ा चेंज तो क्या आता है, चेस्ट पेन होता है सबसे बड़ा, ठीक है, डिस्कम्फर्ट होता है, चेस्ट में बड़ा अजीब भारीपन सा लगने लगता है। पेन में also be felt the arm, neck, jaw, जबड़े में, शोल्डर में, ठीक है, यहां पर हमको पेन फील हो सकता है या पीठ में हो सकता है। द चेस्ट पेन और डिस्कम्फर्ट मे फील लाइक, किस तरह का फील होगा ये, बर्निंग, जलन जैसा हो सकता है, भरा भरा सा हो सकता है, प्रेशर ऐसा लगता है कोई प्रेशर डाल रहा है, या स्क्वीजिंग, कोई दबा रहा है, इस टाइप का दर्द जो होता है वो इस टाइप की फीलिंग देता है हमको, प्रॉपर दर्द नहीं होता है, ठीक है ना। तो जो चेस्ट में पेन रहेगा वो इस टाइप से रहेगा। कुछ और भी सिम्टम्स हैं, डिजीनेस, चक्कर आना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, डिस्पेनिया, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, सांस लेने में दिक्कत आती है, फटीग, थकान बहुत जल्दी हो जाएगी, नॉइज या वॉमिटिंग आ सकती है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, ये एक ही बात हो गई यहाँ पर। देन स्वेटिंग, पसीना आएगा बहुत ज्यादा, ठीक है ना। तो ये इसके कुछ क्या हो जाएंगे, क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन हो जाएंगे। आगे चलें, देन आता है मैनेजमेंट, कि आखिरकार हम इसकी रोकथाम कैसे करें। तो नॉन फार्माकोलॉजिकल तो देखो बच्चों सबका सेम ही रहने वाला है। कार्डियोवास्कुलर में जो चार टॉपिक है चारों के क्या रहेंगे, सेम रहने वाले हैं। Counselling and education of patient, उसको अच्छे से बताओ, लाइफस्टाइल में मॉडिफिकेशन कराओ, चेंज कराओ, स्मोकिंग छुड़वाओ, अल्कोहल छुड़वाओ, डाइट उसकी सही करो, साल्ट इंटेक कम करवाओ, कॉमन सी चीजें हैं, ठीक है। ये नॉन फार्माकोलॉजिकल हो गया बिना दवाइयों के। अब आते हैं फार्माकोलॉजिकल, ये तुमको यहाँ पे याद करना पड़ेगा। एंटी एंजाइनल कुछ ड्रग्स होते हैं, नाइट्रेट्स, इसमें नाइट्रोग्लिसरीन है, आइसोसॉर्बाइड डाइनाइट्रेट है, ये अपना फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में था, कौन, आइसोसॉर्बाइड डाइनाइट्रेट, तो इंपॉर्टेंट बन जाता है ये। बीटा ब्लॉकर प्रोप्रानोलोल भी था, ठीक है। देन कैल्शियम चैनल ब्लॉकर में वीरापामिल भी था, एम्लोडिपिन भी था शायद, आई थिंक याद नहीं मेरे को। पोटेशियम चैनल ओपनर, इसमें निकोरेंडिल था, ठीक है। एंटी प्लेटलेट ड्रग, इसमें कौन कौन आते हैं, एस्प्रिन आते हैं और क्लोपिडोग्रेल आते हैं। जो बता रहा हूं कि पिछले थे चेक कर लेना, मेरे को जहां तक याद है ये थे, ठीक है। और जो ड्रग्स थे पिछले फर्स्ट ईयर में वो एमसीक्यू के लिए इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन आएगा, which of the following drug is used for pharmacological treatment of angina, उसमें ये पक्का दे रखा होगा क्योंकि पिछले में भी था। बात समझ में आ रही है? आगे आते हैं, सब प्रैक्टिस कराऊंगा मैं अभी, सब आएगा आपका ऐप में, परेशान ना हो। Statin, atorvastatin, fluvastatin, other drugs कुछ हैं जैसे डाई डाईपायरिडामोल और ट्राइमीथा ट्राइमेटाजिडीन, ठीक है। अगर दवाइयां हुए सब खा ली उसके बाद भी कंडीशन नहीं सुधर रही है और अगर कुछ किया नहीं गया तो मौत हो सकती है। फिर हम लोग करते हैं रिवस्कुलराइजेशन। रिवस्कुलराइजेशन का मतलब री द्वारा वस्कुलराइज, वस्कुलर, वस्कुलराइज होता है दोबारा से किसी का खाना पानी दाना पानी स्टार्ट कर दो, वस्कुलराइज है ना। और हमारे में क्या ब्लड वस्कुलर सिस्टम, यानी कि जो वस्कुलर वस्कुलराइज करने का काम है, खाना पानी देने का काम है पूरी बॉडी को कौन करता है, ब्लड करता है। तो हम लोग फिर से क्या करेंगे, रिवस्कुलराइज करेंगे। सब लोगों ने सुना होगा, स्टेंट वर्ड सुना होगा, है ना। कैसे होता है, जैसे मान लो ये प्लेक पूरा क्या हो गया, फैल गया इस तरीके से, और बहुत ही पतला रास्ता बचा रह गया है। तो अब अल्टीमेटली क्या होगा, एक बैलून टिप्ड कैथेटर डाला जाता है, पतला सा घुस जाता है, फिर इस बैलून को फुला दिया जाता है, ये इस तरह फूल जाता है, इसके अंदर से इस बैलून को फिर पिचका दिया जाएगा और बाहर निकाला जाता है। इसके ऊपर की जो जाली लगी रहती है वो इस तरीके से इसको खोल देती है और इसके अंदर से ब्लड अब हमारा इजीली इस रास्ते से फ्लो कर सकता है। इसी को हम लोग बच्चों क्या कहते हैं, स्टेंट कहते हैं। क्या कहते हैं, स्टेंट कहते हैं। बात समझ में आई? अगर कभी कोई कहे कि मेरे हार्ट में स्टेंट पड़ा हुआ है तो वो यही है स्टेंट। क्लियर है? जिसको हम लोग परक्यूटेनियस कोरोनरी इंटरवेंशन भी कहते हैं, टाइप्स ऑफ रिवास्कुलराइजेशन में। ठीक है, रिवास्कुलराइजेशन एग्जांपल एंजियोप्लास्टी सुना होगा, स्टेंटिंग, एंजियोप्लास्टी और स्टेंटिंग ये वर्ड सुने होंगे। ठीक है, ये तो हो गया नॉर्मल, इसमें ज्यादा चीरा कुछ लगना नहीं है, नॉर्मल सा डाला जाता है, छोटा ऑपरेशन होता है, जल्दी हो जाता है। फिर आता है हमारे पास एक CABG, coronary artery bypass grafting. देखो ये मजेदार चीज है, ये वाली आर्टरी देख रहे हो, ये वाली आर्टरी, ये लाल वाली, ये यहां पर क्या हो गई, ये ब्लॉक हो गई है। देखो दिखा रखा है इस तरीके से कि ये यहां ब्लॉक हो गई है। अब दिक्कत क्या है यहां पर कि इसको हम लोग यहां पर किसी वजह से स्टेंट वाला काम भी नहीं कर पा रहे हैं, तो अब ये आगे सप्लाई करनी थी यहां पर, ये सप्लाई नहीं हो पा रही है, दिक्कत हो जाएगी, यहाँ के जो मसल्स हैं ये ये सब मर जाएंगे, मसल्स, हार्ट काम करना बंद कर देगा। हमने क्या किया, ग्राफ्टिंग कर दी, यहां से लिया डायरेक्ट जोड़ दिया इसको, यहां से देख पा रहे हो, ये लिया डायरेक्ट जोड़ दिया। ये है बाईपास ग्राफ्ट, ये हमने लगा दिया डॉक्टर ने कि लो तुम वो ब्लॉक कर दिया, हम यहां से लगा देंगे। ठीक है, that is called bypass surgery कहते हैं हम लोग इसको, या बाईपास ग्राफ्ट बोल दिया। इस तरीके से हार्ट में लगा देते हैं तो ये आगे की सप्लाई प्रॉपर करेगा, हमारे मसल्स को क्या मिलेगा, ब्लड मिलता रहेगा और काम करते रहेंगे हम लोग, मतलब हमारा हार्ट काम करता रहेगा। क्लियर है? अच्छा, ये हार्ट फर्स्ट ईयर में पढ़ लिया है अच्छे से, डायग्राम वगैरह दिमाग में होगा, ठीक है ना। हम्म, आगे आते हैं। तो ये हमारे पास क्या हुआ, एंजाइना का पार्ट खत्म हो गया। Now myocardial infarction, यहां पे कुछ और चीजें, ठीक है, थोड़ा सा आगे चलेंगे, एडवांस पढ़ेंगे हम लोग। Myacardial infarction वही सारी चीजें हैं जो हमने एंजाइना में पढ़ी थी, दोनों को साथ साथ में कंबाइंड लेके चलना है। इस्केमिया नेक्रोसिस, यानी कि जब खाना नहीं मिला, खाना ना कहते हुए कहेंगे जब ऑक्सीजन नहीं मिली तो सेल की क्या होगी, डेथ होगी। नेक्रोसिस मतलब सेल डेथ होता है, नेक्रोसिस मतलब क्या हो गया, सेल का मरना। Of a portion of myocardium, कुछ जो हार्ट की मसल्स थी वो उसका कुछ हिस्सा मर गया due to sudden occlusion. Occlusion बता दिया था मैंने अभी, याद है ना, ऑक्लूजन, तुरंत वहां से एकदम ढेर सारा जो प्लेक निकल आता है और ब्लॉक कर देगा, ठीक है। Of a bunch of artery, कई सारी आर्टरियों का एक साथ से ब्लॉक हो जाना, वो क्या कहलाता है, Myacardial infarction कहलाता है। अल्टीमेटली क्या होता है, लेमैन लैंग्वेज, कई बार सुना होगा तुम लोगों ने, तुम्हारे टीचर बोलते होंगे लेमैन लैंग्वेज। लेमैन होता है रोजमर्रा की जो भाषा में बात का इस्तेमाल किया जाता है, तो लेमैन लैंग्वेज में हम लोग बोल देते हैं इसको हार्ट अटैक। तो हार्ट अटैक और Myacardial infarction एक ही चीज है, क्लियर है। हार्ट अटैक और Myacardial infarction एक ही चीज है, बिल्कुल भी इसमें कंफ्यूजन नहीं करना। तो आओ देखें, ऑक्लूजन हम पहले पढ़ चुके हैं, मायोकार्डियम हार्ट की मसल्स होती है। मैं इसलिए बोल रहा हूं लेक्चर को लगातार जब पढ़ते हो तो अगर कोई वर्ड दिमाग में सेट नहीं होता तो वीडियो पॉज करके थोड़ा थोड़ा याद भी करते चला करो।
क्लियर है? आगे आते हैं, इसकी एटियोपैथोजेनेसिस सेम ही है, थोड़ा सा आगे चलेंगे, पीछे अगर जस्ट थोड़ा सा याद है तो थोड़ा सा पार्ट एंजाइना का था, आगे Myacardial infarction का। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा और पिक्चर लिए हैं चीजों को अच्छे से समझाने के लिए। देखो क्या होता है कि ये ब्लड, रेड ब्लड सेल्स है, these are RBC, red blood cells, colour change कर लें, ठीक है, these are RBC. अब ये आरबीसी क्या है, जब चलते चलते कहीं पे मान लो रास्ता पतला हो जाता है तो एक साथ बहुत सारे इकट्ठे हो जाते हैं, तो देखो ये क्लॉट सा बन रहा है, ये that is ब्लड क्लॉट। इसको क्या बोलते हैं? थ्रोम्बस, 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 बार बार वर्ड आएगा थ्रोम्बस। ये जो ब्लड क्लॉट बन गया अंदर, इसको हम थ्रोम्बस कहते हैं। इसी में से अगर कोई हिस्सा टूट के बाहर निकल जाए तो इसे हम लोग क्या कहते हैं? इम्बोलस कहते हैं। इम्बोलस क्या होता है? इसी क्लॉट में से कोई हिस्सा टूट के अगर बाहर निकल जाए। अब दिक्कत क्या है, ये हिस्सा आगे कहीं जाकर के, मान लो ये पतला हिस्सा था ना, मान लो यहां बना, यहां से निकल के आगे आया, आगे आगे और पतला वाला था, वहां जाके फंस गया ये हिस्सा, दिक्कत चालू, ठीक है ना। तो इम्बोलस यानी कि ये आगे जाके और दिक्कत क्रिएट करना शुरू कर दे, पतली पतली महीन महीन और महीन वाली वेसल्स होती है, वहां जाके ब्लॉकिंग कर देता है। तो देखो यहां पर क्या बोल रहा है, थोड़ा सा हार्ट का दिखा रखा है मैंने, ये हार्ट है। अब देखो यहां पर ये देखो जितना भी रेड वाला पार्ट, ये वाला, ये हार्ट की मसल्स हैं, डाइंग हार्ट मसल्स, ये हार्ट मसल्स मर रही हैं। क्यों? यहां पर क्या हो रखा है, ब्लॉकेज हो गया, पूरा ये ब्लॉक हो गया, ब्लड क्लॉट कर गया, प्लेग था यहां पर, क्लॉटिंग हो गई है ये, ठीक है, और क्लॉट होने की वजह से ब्लड आता है वापस चला जा रहा है, यहाँ पे अंदर आगे आ ही नहीं पा रहा है, ठीक है, जिसकी वजह से ये जो मसल्स हैं ये धीरे धीरे मरना चालू हो रही हैं। जब हार्ट काम नहीं करेगा, दिल धड़केगा, तो सबसे पहले क्या आएगा? चक्कर, गिर पड़ोगे, फिर सांस आना बंद हो जाएगी, प्रॉपर काम नहीं हो रहा होगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से फिर क्या होता है, अटैक पड़ता है। अब इसको अगर हम लोग थोड़ा सा और प्रॉपर डायग्राम समझने के लिए थोड़ा सा और देखें तो देखो इसकी जो तीन लेयर की मैंने बात की थी, सबसे अंदर ट्यूनिका इंटीमा, बीच वाली मीडिया, एडवेंटिशिया सबसे बाहर वाली। होता क्या है, जो सबसे अंदर की लेयर थी ट्यूनिका, ये इस तरीके से इसके अंदर क्या जमना स्टार्ट हो गया, कोलेस्ट्रॉल, ये कोलेस्ट्रॉल जमना स्टार्ट हो गया, ठीक है। कई बार क्या होगा, ये रप्चर होगा, फूट जाएगा। जब ये फूटता है ना तभी दिक्कत आती ज्यादा, तब अटैक पड़ने की संभावनाएं बढ़ती हैं। ये फूटा, यहां पर फूटने की वजह से यहां पर क्या हुआ, प्लेटलेट्स, यहाँ फूटा हल्का फुल्का, फूटने को प्लेटलेट्स आके उसको जम कर, जमा करके यहाँ पर ये एंडोथेलियम लेयर थी ना, कुछ जो क्लॉट ब्लड होगा उसको यहाँ पर क्या उसने क्लॉट करने की कोशिश करी। जब इसने क्लॉट करने की कोशिश करी तो रास्ता और कम हो गया, और महीन रास्ता हुआ तो थ्रोम्बस है ना, जिस टाइप से थ्रोम्बस था यहाँ पूरी तरीके से क्या हो गया, ये ब्लड जम गया और ये रास्ता पूरा ब्लॉक हो गया, ठीक है। और इस तरीके से पूरा जो मेरा ब्लड वेसल था ब्लॉक हो गया है। अब क्या आएगा, अटैक आएगा। अब क्यों, ब्लड इसके हार्ट की मसल्स को पहुंचेगा नहीं ऑक्सीजन, तो हार्ट काम करना बंद करेगा। क्लियर है? तो बस यही कहानी है, ठीक है। अब इसकी हमने जो मेन जो था एटियोपैथोजेनेसिस में क्या था, मेन लिखा हुआ है एक्यूट थ्रोम्बस। एक्यूट मतलब होता है बहुत ज्यादा, ठीक है, एक्यूट थ्रोम्बस, इसका मेन कारण कौन है? Acute thrombus at the site of arteriosclerotic obstruction. जहां पे ऑब्स्ट्रक्शन है वहां पे थ्रोम्बस बहुत ज्यादा होगा, ब्लड को बिल्कुल अंदर जाने नहीं देगा। ठीक है, फिर आगे आते हैं, सबसे बड़ा मेन रीजन इसका ये हो गया। प्लस इसी में जो पीछे वाले रीजन जो तुमने याद किए अभी, आ, उसके वाले वो भी इसमें ऐड कर सकते हो, वो इनिशियल स्टेज हो सकती है एक तरह से, है ना, तो वो भी इसके कॉज में आ जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, इसको हम देखें कि किस तरह से क्या हो रहा है। इसी चीज को लिखना चाहें अगर हम, पीछे वाले जो हमने एंजाइना पढ़ा था वहां पे भी लिख सकते हैं। क्या होगा? इरोजन होगा, अल्सरेशन होगा, rupture, fissuring of plaque, plaque का टूटना, ठीक है, प्लेक का टूटना। देखो मैं यहाँ पे डायग्राम थोड़ा सा और क्लियर करता हूं वापस से। हम्म, ये देखो प्लेक का टूट करके आना, और यहां पर क्या है, प्लेक पूरा रास्ते को ब्लॉक करेगा। ये प्लेक का रप्चर होना, टूट करके आ रहा है ये, यहां पर ये पूरा रास्ता ब्लॉक कर दे रहा है ये, ठीक है ना, that is called rupture of plaque. Clear है? उससे क्या होगा, एक्सपोजेस हाईली थ्रोम्बोजेनिक प्लेक। अब जो हाईली थ्रोम्बो, जो थ्रोम्बो जनरेट कर सकता है वो प्लेक क्या हो गया, एक्सपोज हो गया, खुल गया सामने, ठीक है। एक्सपोज होने का मतलब है बाहर की तरफ ये खुल गया पूरा रप्चर होने के बाद। उससे क्या होगा, सडन थ्रोम्बस फॉर्मेशन, यहां पे थ्रोम्बस का फॉर्मेशन होना स्टार्ट हो जाएगा ये, ठीक है। यहां पर क्या हो जाएगा, ब्लड जमना स्टार्ट हो जाएगा। Sudden occlusion of lumen, lumen मतलब जो ब्लड का वेसल पतली नली है वहां पे ऑक्लूजन हो जाएगा, वो आके ब्लॉक हो जाएगी, इस्केमिया एंड नेक्रोसिस स्टार्ट हो जाएगी। नेक्रोसिस जहां हुई, जहां सेल की मौत हुई, वहीं पर एमआई आ जाता है, ठीक है। एक तरीका तो ये हो गया इसके बढ़ने का। दूसरा तरीका क्या है, haemorrhage into the central core of plaque. अब प्लेक तो पता ही चल गया, अब तो भैया प्लेक क्लियर है ना, यही तो है प्लेक, ये रहा प्लेक। इसके बीच में सेंटर में यहां पर, यहां पर हैमरेज हो जाए, लीकेज हो जाए, ठीक है ना। हैमरेज मतलब यहां पर ब्लड आना स्टार्ट हो जाएगी इस तरीके से। तो क्या बोल रहा है, haemorrhage into central core of plaque, increase the plaque size. अब जब इसके सेंट्रल कोर में आएगा, मान लो किसी वजह से ब्लड आ रहा है, तो इसका साइज बढ़ना चालू हो जाएगा, क्योंकि ये ब्लड भी जगह लेगा, इसका साइज बढ़ेगा तो पूरा जो हमारा ब्लड वेसल है उसका जो ये अब इतना एरिया रह गया केवल, है ना, तो इसका साइज बढ़ेगा तो ऊपर जहां से ब्लड सप्लाई हो रही थी उसका साइज कम हो जाएगा। Sudden occlusion of lumen ultimately हो गया, धीरे धीरे पूरा वो ब्लॉक कर देगा, ऑक्लूड हो जाएगा, इस्केमिया एंड नेक्रोसिस स्टार्ट हो जाएगी और डेथ हो जाएगी, ठीक है। फिर आते हैं formation of microthrombi, exposure of thrombogenic sub endothelial collagen, ठीक है। माइक्रोथ्रोम्बाई क्या होता है, छोटे छोटे थ्रोम्बस, उनको हम लोग क्या बोलते हैं, माइक्रोथ्रोम्बाई बोलते हैं, ठीक है। जो हमारे पास क्या था, exposure of thrombogenic sub endothelial collagen, collagen जो थे एंडोथेलियल के नीचे, वही अगेन सेम चीज है, इस तरीके से यहां पर ये कोलेजन मौजूद है, ठीक है। ये एक्सपोजर होंगे जैसे यहां पर सामने आएंगे, ठीक है। Platelets adhere to the site, यहां पर क्या होगा, ये प्लेटलेट्स आकर के यहां पर देख रहे हो, platelets adhesion and aggregation at the site of rupture, जहां पे फूटा है यहां पर आके प्लेटलेट्स आकर के चिपक गई है ये, ठीक है। Platelet activation and aggregation, platelet आके प्लेटलेट्स क्या हो जाएंगी, एक्टिवेट हो जाएंगी और आगे चिपकना स्टार्ट कर देंगी, ठीक है। फॉर्मेशन ऑफ माइक्रोथ्रोम्बाई, प्लेटलेट जब एक्टिवेट होती है तो ब्लड का क्लॉट बनाती है, थक्का बनाती है ब्लड का, ब्लड को चिपकाना शुरू कर देंगी, ठीक है। अब यहाँ पे माइक्रोथ्रोम्बाई बनेंगे ऑन द एथ्रोमेटस प्लेक, उस प्लेक के ऊपर क्या बनना स्टार्ट हो गया, माइक्रोथ्रोम्बाई बनना स्टार्ट हो गया। पार्शियल और कंप्लीट ऑक्लूजन, या तो ऑक्लूजन यानी कि ब्लॉकेज पूरा हो जाएगा या थोड़ा सा आधा सा हो जाएगा of the affected coronary artery, ठीक है। और अल्टीमेटली फिर क्या होगा आगे जाके, एमआई यानी कि अटैक आने की संभावना बढ़ जाएगी, नेक्रोसिस होगी तो एमआई आ जाएगा। अगला क्या है इसमें, वैसोस्पास्म। वैसोस्पास्म जैसे कि release of mediator by activated platelets, जो प्लेटलेट्स एक्टिवेट हो गई हैं वो कुछ मीडिएटर को रिलीज करती हैं, endothelial cell and inflammatory cells, ठीक है ना। ये सब मिलकर के कुछ मीडिएटर को रिलीज कर रही हैं। ये मीडिएटर्स क्या करेंगे, vasospasm at the site of atheroma, जिस जगह पे प्लेक जमा हुआ वहीं पर ही वो क्या कर देंगे, उसी जगह पे वैसोस्पास्म करवाएंगे। एक तो वैसी जगह कम है, है ना, एक तो यहाँ पे वैसी जगह कम है, इतना पे क्या भरा हुआ है, केवल जगह इतनी है, और यहाँ पे भी स्पैस्म करवा देंगे, चिपकाएंगे इसे तो और दिक्कत है। Further narrowing of the lumen, इससे क्या होगा, जो ल्यूमन है वो और पतला, केवल इतना इतना बचेगा, वो और पतला हो जाता है स्पैस्म होने की वजह से। फिर वही नेक्रोसिस आएगी और एमआई आ जाएगा। Activation of the coagulation pathway, coagulation pathway मतलब कोगुलेशन कब होता है, खून का थक्का कब जमता है, जब वो कट लगेगा तो बाहर जमेगा, ठीक है ना। जो खून को जमाता है वो वाला केमिकल ऑल टाइम हमारी बॉडी में बह रहा है, लेकिन क्यों बह रहा है वो, ठीक है ना, जहां पे कट लगता है खून निकलता है उसको वहां पे ब्लॉक करता है, बॉडी में खून के थक्के को नहीं जमाता है, ठीक है। बट होता क्या है, किसी वजह से ये एक्टिवेट हो गया। Release of tissue factor at the site of rupture, जहां पे वो रप्चर हुआ, जो एंडोथेलियम रप्चर हुई थी वहां पर क्या हुआ, टिश्यू फैक्टर कहा जाता है, जो इसको एक्टिवेट करेगा, वो एक्टिव हो गया, रिलीज हुआ, एक्टिवेट करेगा कोगुलेशन सिस्टम को कि ब्लड जमाना स्टार्ट करो। Increase the size of the thrombus, वो थ्रोम्बस का साइज था वो क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। Occlusion of blood vessel, blood vessel block हो जाएगी और नेक्रोसिस हो जाएगी, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं यहां पर हम लोग देख सकते हैं ये सारा एकदम नहीं होता है, टाइम लगता है इसमें। तो ये सारे पॉइंट कहीं ना कहीं पैथोजेनेसिस के अंदर जा रहे हैं। एटियोपैथोलॉजी, एटियोलॉजी और पैथोजेनेसिस हमें दोनों समझनी है। अच्छा, उसके बाद एक तरीका और है, ये चार पांच तरीके मैंने बता दिए, सारे याद रहे, अच्छी बात, एक दो तो याद रहने चाहिए, ठीक है। एक और तरीका है हमारे पास, या एक और तरीके से होता है, ब्रोकन हार्ट सिंड्रोम कहा जाता है, ठीक है। टिकोत्सुबो कार्डियोमायोपैथी, कार्डियोमायोपैथी पैथी कहते हैं इसे। ड्रग और एंडोजिनस कैटेकॉल, कोई ड्रग होगा या एंडोजिनस कैटेकॉल होते हैं, ये वैसोस्पैस्म क्रिएट करेंगे, ठीक है। इंक्रीज हार्ट रेट, इससे जब वैसोस्पैस्म होगा तो हार्ट रेट बढ़ जाएगा, मायोकार्डियल कॉन्ट्रैक्टिविटी बढ़ जाएगी और इस्केमिया एग्जैजरेट, इस्केमिया जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। सडन कार्डियक डेथ, अचानक से कार्डियक डेथ हो जाएगी। और डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी, डायलेटेड मतलब क्या होता है, जो हार्ट का, जैसे थोड़ा बहुत अगर तुम लोगों को याद हो तो हार्ट के चार चैम्बर होते हैं, एक चैम्बर ये रहा, ये वाला जो चैम्बर होता है, ये वाला चैम्बर, ये थोड़ा सा ना फैल जाएगा, कुछ ऐसा समझ लो कि अगला डायग्राम में अगर बना दूं तो ये वाला चैम्बर थोड़ा सा क्या होता है, फैल जाता है। ये जब फैल गया, कोई चीज लूज पड़ गई तो पूरी ताकत से पंप नहीं कर पाएगा कि ब्लड को बाहर फेंके और पूरी बॉडी में आकर ब्लड सप्लाई होना हो, तो ये तो फैल जाता है, एक तरह से कह सकते हैं अपनी इलास्टिसिटी लूज कर रहा है, दैट इज कॉल्ड डायलेटेड, फैल गया है कार्डियोमायोपैथी। अब इसमें वही सारी चीजें जो अगर हम इसको शॉर्ट में डालें तो यहां तक तो हमने पढ़ ही लिया था, मैंने बताया था। इसके आगे परमानेंट थ्रोम्बस, परमानेंट हो जाएगा थ्रोम्बस, जम जाएगा और नेक्रोसिस हो जाएगी, जो कि Myacardial infarction को क्रिएट करता है, अटैक करवाएगा। क्लियर है? ये उसका शॉर्ट फॉर्म में आगे सारी चीजें, बात समझ में आ रही है। नाउ क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन, क्या क्या चीजें हैं। चेस्ट पेन होता ही होता है, ठीक है, डिस्पेनिया होगा, सांस लेने में दिक्कत होती है, फटीग आएगा, थकान होगा, कुछ और सिम्टम है वही स्वेटिंग, वीकनेस, नॉइजिया, मतलब जी मिचलाएगा, वॉमिटिंग आएगी, लाइट हेडेडनेस, सर हल्का हल्का सा लगेगा, पल्पिटेशन, घबराहट होगी, एंजाइटी, चिंता हो सकती है, स्लीपलेसनेस, नींद नहीं आएगी, हाइपरटेंशन, बीपी बढ़ जाएगा, एरिथमिया है ना जिसमें रिदम नहीं रहेगा, चेस्ट पेन रहेगा, इज लेस इन वुमेन। अच्छा, चेस्ट पेन जो वुमेन में होता है कम होता है, इसलिए उनको पता नहीं चलता है। देयर कॉमन सिम्टम्स आर वीकनेस, उनके जो कॉमन सिम्टम्स हैं उनके अंदर कमी, वीकनेस आ जाती है, थकान ज्यादा होती है उनको, और सांस लेने में शॉर्टनेस इन ब्रीथनेस, ठीक है, ये वुमेन के अंदर ज्यादा पाया जाता है, इसीलिए वुमेन के अंदर जल्दी जज नहीं हो पाता है। आगे करें मैनेजमेंट, तो वही है, नॉन फार्माकोलॉजिकल में सेम है, क्या है, काउंसलिंग एंड एजुकेटिंग पेशेंट, उसको समझाओ भैया, लाइफस्टाइल को मॉडिफाई करे, स्मोक को रोके, सेसेशन मतलब रोकना, अवॉइड अल्कोहल, अल्कोहल को रोक दे, अवॉइड करे, डाइट एंड न्यूट्रिशन अच्छी करे, साल्ट को कम से कम कर दे। फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट, अगर कभी इमरजेंसी होती है तो सबसे पहले यूज करेंगे मोना को, ठीक है, morphine, oxygen, nitrate and aspirin, short form में उसे बोलते हैं मोना, ठीक है ना। और अदर मेडिकेशन, उसमें ये सारी लिस्ट है, देख लो। एंटी प्लेटलेट्स एजेंट्स, इसके अंदर एस्पिरिन और क्लोपिडोग्रेल आता है। ये क्या होगा, एंटी प्लेटलेट मतलब जो प्लेटलेट्स को थक्का जमाने नहीं देंगी। देन थ्रोम्बोलाइटिक्स, जो थ्रोम्बस बन गया था उसको तोड़ने का काम करेगा कौन, स्ट्रेप्टोकाइनेस, बड़ा कॉमन है, ठीक है। देन नाइट्रेट्स, ट्राइनाइट्रोग्लिसरीन आ गया इसके अंदर, ठीक है, कॉमन आ गया दोनों। एसी इनहिबिटर भी इसके अंदर काम करेंगे। एनाल्जेसिक दर्द के लिए, वैसोडायलेटर, डायलेट है ना, ब्लड वेसल पतली होगी थोड़ा सा फैलाने का काम करेगा। बीटा ब्लॉकर्स हैं, एंटी एंजाइटी, एंटीकोगुलेंट्स, ये सब इस एंटी अरिथमेटिक, आइनोट्रॉपिक्स, मिसलेनियस। तो ये सारे ड्रग्स यहाँ पर क्या है हम लोग यूज कर सकते हैं। अब सब में तुम्हें क्या है दो दो करके एग्जाम्पल याद करने हैं, एक एक दो दो करके। तो अब तुम लोग कहो कि सर ये कैसे याद करें, भैया ये काम तो हम लोग कहाँ कर चुके हैं, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में, इसीलिए कहा था पढ़ते रहो और रिवाइज करते रहो, ठीक है। तो ये हमारे पास हमारा लेक्चर आज का फिनिश होता है, ठीक है। तो दो बीमारियां, बीमारियां नहीं, एंजाइना तो एक तरह से कैसे सिम्टम्स है, और Myacardial infarction फाइनली, ठीक है, दोनों किसके अंदर आती हैं, इस्केमिक हार्ट डिजीज आईएचडी के अंदर, ठीक है ना। तो इसको क्या करना है, सिर्फ पढ़ना है, समझना है, जो कॉमन चीज है देखो बेटा, थोड़ा कॉमन दिमाग कॉमन सेंस लगाना है। अब इसके अंदर क्या क्या चीजें कॉमन थी, नॉन फार्माकोलॉजिकल, ठीक है। अब एक चीज समझ में आ गया, अच्छा दोनों तो यार, अ, ब्लड और उसकी कमी से है, तो एक कॉमन डेफिनेशन दिमाग में सेट कर लो। अब उसकी कुछ कॉमन दवाइयां भी हैं यहाँ पर, तो अगर कॉमन दोनों के अंदर जो, जो चीजें कॉमन है, कॉमन निकाल के एक कर लोगे अगर, तो वो एक चीज याद कर लो, पूरा याद मत करो, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है? तो उससे क्या है, एग्जाम बहुत अच्छा जाएगा। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? तो क्या करना है, रिवाइज करना है और लर्न करना है। Okay, all the best.